साथियों, जिन्होंने गरीब की तकलीफ न कभी देखी, न कभी महसूस की, हमेशा जमीन से कटे रहे, वो ना गरीब को समझ सकते हैं, न उसका भला कर सकते हैं। गरीबों की भाजपा सरकार ने कैसे काम किया है, उसका एक उदाहरण गरीबों के पक्के घर है। पहले वाली सरकार ने अपने पांच साल में GautamBuddha Nagar में सिर्फ तिहत्तर घर बनाए थे, 73। जरा सुनिए आप लोग, पांच साल में तिहत्तर घर। योगी जी की सरकार ने इन्हीं पांच सालों में उस एक जिले में करीब करीब तेईस हजार घर बनाकर शहरी गरीबों को दिए हैं। सोचिए, कहां तिहत्तर घर पांच साल में और कहां तेईस हजार घर। Saharanpur, Saharanpur शहर में भी पहले वाली सरकार ने सिर्फ दो सौ इक्कीस घर गरीबों के लिए बनवाए थे। दो सौ इक्कीस, पांच साल में दो सौ इक्कीस। योगी जी की सरकार ने इन्हीं पांच सालों में अठारह हजार से ज्यादा घर बनाकर Saharanpur के गरीबों को दिए हैं। इसी तरह Shamli, Muzaffarnagar और Baghpat शहर में भी कुल मिलाकर पिछली सरकार ने पांच साल में सिर्फ आठ सौ घर बनाए थे। पांच साल में इतने सारे बड़े इलाके में आठ सौ घर। योगी जी की सरकार ने इन तीन शहरों में पांच साल में तैंतीस हजार से ज्यादा गरीबों को घर बनाकर दिए हैं। जब गरीब का दर्द दिल में हो तो सरकार ऐसे ही दौड़ती है, ऐसे ही काम करती है। यही फर्क है जो आज UP के लोग देख रहे हैं, समझ रहे हैं। पिछली सरकार जहां पूरे UP में कुछ हजार घर ही बनवा पाई थी, वहीं योगी जी की सरकार ने अपने पांच साल में 33 लाख से ज्यादा घर बनाकर गरीबों को दिए हैं। यानी ये तैतालीस, तैंतीस लाख, ये 33 लाख गरीब इन पांच सालों में लखपति बने हैं। आज इनके पास लाखों का घर है। और इसमें भी सबसे बड़ी बात ये कि इनमें से ज्यादातर घर महिलाओं के नाम है, माताओं बहनों के नाम है। यानी हमारी सरकार ने UP की लाखों महिलाओं को उनके घर का मालिक बनाया है।